हेलो पिंटू अर यार में बेट करना हूं तेरे घर पर किदर है हाँ यार थोड़ा काम था तू आ रहा है ना अभी चल अच ठीक है मैं तेरे बेट करना हूं ओके अभाई पिंटू तो कैसा अदम है यार मैं तेरे घर परा कर दिरूप करता हूं तो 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 कभी मिलने भी नहीं आता चर अच्छा बता काम क्या है हां यार तुबा काम था अच्छली वह सीखना था कि फिल्मों में जो डबरोल वीडियो बनाते हैं न वो किस तरह बनाते हैं बस इतनी इसी बात कुछ है तो एक यह जा चाहते हैं और अगर आप भी यह जाना चाहते हैं कि फिल्मों के अंदर डबर डूल वीडियो कैसे दिखाते हैं तो इस वीडियो को लाच सक देखते रहे हैं कि इसकी अंदर पूरा प्रस्विज आपको सम्झाने वाला हूं और ह हो सके तो आप चैनल को यह सबस्क्राब कर लें क्योंकि यहां पर मैं लेका आता हूं इसी तरीके की नई टेकनिकल टेप्स और टूटिल वीडियो जो कि आपके लिए हैल्फ पूर साथिक हो सकते हैं तो इसके दोस्तों मैं आपको लेकर चाहता हूं अपनी पीसी की स्क्री चीम पर और यहां पर मैं सबसे पहलेख को बताठाना चाता हूं कि मैं आपर सॉफ्टर्रीज़ कर रहा हूं वो है टेक सम्य का कमताश हैं और यह वीडियो को डिस्क्रेप्शन से उसको डाउनलोड कर सकते हैं ये ट्रायकर वरिजन होता है और उसके बाद आपको इसको पर मैंने अपने सोफे पर एक साइड बैट कर रही है वीडियो शूट की है एक साइड की जो कि आप स्टार्टिंग मुझे देख रहे थे और इसके अलावा हमें बीच में कुछ स्पेस भी चाहिए होगी बैग्ग्राउंड के लिए उसके बाद मैं दूसरी साइड आकर अपनी वीडियो शूट कर लिए तो दोनों ही तरीके की वीडियो शूट करने के बाद आप अपनी इस वीडियो को तीन पार्ट में करता हूं और इस वीडियो को सिंप्री ड्रैक करकर अपने सॉप्ट्यूबर के ऊपर ले आता हूं यहां पर मेरी वीडियो दोस्तों यहां पर आ चुकी है अब मैं यहां पर देखता हूं कि मेरा पहला पार्ट कहां पर खतम होता है यहां से मैं इसको split कर देता हूँ, यह मेरा पहला पार्ट हो गया उसके बाद मैं यह unnecessary पार्ट है इसको यहां से निकाल देता हूँ और simply मैं इसको यहां बड़ डिलीट कर दूँँगा उसके बाद दोस्तों मेरे पास यह background का empty पार्ट है जो कि लगबग यहां तक है, मैं इसको split कर देता हूँ और इसके बाद यह यहां पर side मेरे लग देती है अभी मेरा तीसरा पार्ट रह गया जो कि कुछ यहां तक होगा चलिए अब हम यहां से इसको split कर देती हैं दोस्तों वैसे तो इस software के बारे में basic knowledge मैं आपने पीछे की वीडियो में आपको दिखाई गई है, समझा दिए और फिर भी अगर आपको किसी भी की तरीके कोई भी confusion और question है तो आप मुस्ता comment box में लिखके पूँच सकते हैं मैं आपके question को जरूर reply करूँगा अब दोस्तों यहां पर हमें timeline की उपर अपने time का बहुत ज़्यादा ध्यान लखना है कि किस तरीके से हमें इसको adjust करना है और layer wise किस तरह से हमें इसको set करना है चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ यहां पर दोस्तों हम यहां पर तीन option देख रहे हैं तीन option के बाद हमें यह वाला option select करना है crop के option को select करका हम दोस्त अपनी वीडियो को यहां से crop कर लेते हैं जितना हम एरिया नहीं चाहिए वो एरिया हमने यहां पर crop कर लिया और यह पीछे का जो देख रहे हैं दोस्तो यह background अभी यहां पर नजर आ रहा है तो कि यह background है इसलिए हमने अपने इस background को यहां पर save किया था यह same वो ही background है इसलिए यहां पर यह background भी हमारा काम करेगा उसके बाद दोस्तों दूसरी type की यह video है दूसरी side की इसको अभी हमें यहां पर लगा देना है दोस्तों अब आप यहां पर देख चुके होंगे कि यह जो वीडियो है यह दो वीडियो एक दूसरी के सामने आच चुकी है और यह इस तरही के यह से लग रहा है कि यह एक दूसरी के सामने बैटके बाचीत कर रहे हैं अब आप यहां पर अपनी voice को set कर लिजिए voice को exact match कर लिजिए कि एक के बाद दूसरी को बोलना है और आपको recording करने के टैम पर भी उस चीज का ख्याल लगना है कि सामने वाले को कितनी देर का डायलोग बोलना है और पर rendering के टैम पर आपको उस चीज का ख्याल लगना है यह दोस्तों बड़ाई simple और easy process आपको वीडियो एडिट करने का और double roll वीडियो बनाने का और दोस्तों जब भी आपको लगता है कि आपके वीडियो final है render के लिए तो आप simply यहां पर share के option पर click कर दीजिए उसके बाद local file और local file क्लिक करने के बाद आपको इस arrow के option पर click करना यह storage करका रखा हुआ वहाँ पर भी इसको share कर सकते हैं लेकिन मैं बात कर रहा हूँ इसको simply local file बनाने के लिए इसके लिए मैं चूज करूँगा MP4 only 1080P यानि full HD मैं इसको simply select कर लेता हूँ उसके बाद next वीडियो पर click कर देता हूँ क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर मुझे से पूंच जाती है कि आप अपनी file को की जगा पर रखना चाते हैं simply मैं इसको desktop के उपर रखना चाता हूँ यहाँ पर अपनी file का कोई भी नाम भी दे सकता हूँ और simply यहाँ पर save के option में किलिक करके मैं यहाँ पर finish कर दूँगा finish जैसे ही करते हैं दोस्तों हमारी जो वीडियो थी वो rendering के लिए जो है कि यहाँ पर देख सकते हैं project हमारा render होना शुरू हो गया है और यह depend करता है आपके processor की speed की उपर कि आपका project कितना लंबा है और उसके में कितने frame कितने effect आपने दिये हुए हैं उसी के हिसाब से यह rendering के अंदर time लगगा तो उमीद दोस्तों आपके वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई है तो पिर इसको like करें अपन आपके लिए.